Hello friends, welcome to my nurture, मैं हो Krishna, कैसे हैं सब लोग, मस, बढ़िया एक्जाम चल रहे हैं, मज़ा आ रहा होगा, कुछ लोगों के एक्जाम साइध हो गए है, कुछ श्टेट में साइध सेडूल का आगे बिच्छे, बाद वाकी कुछ लोगों के एक्जाम चल रहे हैं एक एक्जाम हो चुका है, उसी एक्जाम को साइध किसी ने उस एक्जाम पे गौर नहीं किया जो एक एक्जाम हो गया, है ना फार्मा को अगनोसी का, उसको किसी ने गौर नहीं किया या यूं कहूं मैं, ठीक है, आप लोगों ने एक्जाम पे नोटिस नहीं किया आप लगे पढ़े हो, यह पढ़ना है, वो पढ़ना है, वो पढ़ना है, थम्मनेल देखके मज़ा हो गया अगा रहे, सर तो आज घूटी देने वाले है, of course, जो चीज, 10-15 मिन का वीडियो रहेगा, ज्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं, जो चीज बच्चा यहां पर बात समझ लेगा मेरी, कोई confusion नहीं रहेगी, है ना, सवाल मैं बता दूँ बच्चों का, सर कितने पन्ने भरने हैं, तो अब जो मैं यहां बताने वाला हूँ, आपको पन्ने भरने ही नहीं है, आया मज़ा, पन्ने भरने नहीं भाई, सच में नहीं भरने, मैं अभी प्रूफ द कराते हैं, मैं भी जो मैंने कराया है, फ्रह सा एक्स्टा कराया है, चीजों को फ्रह दावाई लेकर चले हैं, हमको डाउट था कि पता नहीं पेपर कैसे आएगा, बट जो पेपर आया है बच्चों, वो एकदम हलुआ, आपको सर हलुआ पढ़ने पार चलता है, येस, बिल रखा अगर, अर्जुना, उसकी फैमिली स्पीसिस, बस खतम, अगर इस तरीके से भी सिलेबस को याद कर लेंगे, आपके 50 आने, जो 80 नमर पेपर हो रहा है, 40 से 50 नमर कहीं नहीं गया आपके, क्या सर वाकई में है, सनाई दे रहा है मेरे को, येस, वाकई में है न, कम पढ अगर नमर आएंगे जादा, सर देने वाले हैं, जादू की पुडिया, चलो देखते हैं, इसको समझ लिया तो, किसी एक्जाम फेल लिऊंगे, येस, बात को समझो, जो नया एक्जाम पैटर्न आया है, वो बहुत असान कर दिया गया है, अगर काईदे से देखोगे तो, और नहीं समझोगे, पढ़े रहा होगे, पहले होता था, हमें पूरी कहानिया लिखनी है, सब कुछ लिखना है, ठीक है, अब तो चीजे to the point है, कैसे आव समझते हैं, चलें, तयारो, शुरू करें, कुछ मिलने माला है, येस, अरे, ये तो पेपर है, है ना, तो चलो पेप पर आज चुका, I think, पेपर किलियर है, ये, कैमरे में देख लूँ मैं, पेपर किलियर आ रहा है, हाँ, पेपर समझ पा रहे हो, और जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, वो लोगों के पेपर निकाल ले, मेरी समझ से पेपर समझ में आ रहा है, ये, ये इस बार का पे साथ दो तारिक को हुआ है समझ लेते हैं इसको मैक्सिम माक्स 80 नंबर का था ठीक है ना बहुत से बच्चों ने कुछ मॉडल पेपर खईद लिया होंगे कुछ लोग इदर दोर से इंफोमिशन ले रहे होंगे ठीक है कुछ टीचर्स लोग यूट्यूब अगरा पर चीज़ें अपलोड कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है आप लोगों कहीं न कहीं से हेल्प मिल रही है तो देखो चीज़ें वही है पैटर्न मैट बता चुका था बिल्कुल डिट्टो वही पैटर्न है जैसा कि मैंने समझाया था ठीक है पहले हमारे पास छे कोश्चन आते हैं पांच नमबर के अब बच्चो देखो यहाँ पर यह पांच नमबर का कोश्चन है समझना सवाल था पांच नमबर का सर कितने पेज भरेंगे पूँच-पूँच के बच्चा परिशान और मेरा सवाल एक ही होता था क्या होता था मैं कहता था बच्चो देखो क्या देखो तुम्हार पास क्या है सिलेवस है सिलेवस में क्या क्या पूँच रहा है biological source chemical constraint ठीक है और क्या पूच रहा है therapeutic activity और उसकी efficacy तो वही चीजे लिखके आनी है एक्स्ट्रा नहीं लिखनी है है ना फिर कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमारे सर ने ये भी करा दिया है ये भी करा दिया है हमारे सर बहुत डीप करा रहे हैं तो knowledge के लिए तो अच्छी बात है पर exam के लिए बेकार है ना कैसे बेकार है यहां पर इस बार यहां पर देखो question तोड़ा गया है और उसकी marking fit कर दी गए यह बड़ी एक important चीज साहे तुम लोग ने पन्ने लिखने है तो देखो यहां पर बात आती है define फार्मा कोगनोसी तो डिफाइन एक या दो definitions है जो तुम दे सकते हो discuss the scope scope में जैसे चार नंबर का scope है तो आठ पॉइंट लिख दो है ना चार नंबर का है तो इसमें कितने लिख दो कम से कम सवाली पैदा नहीं होता पहली चीज प्रूफ हुआ अच्छा अब मैं इसमें एक चीज और करता चलूँगा मैं मार्क करता चल रहा हूं देखो क्या चीज मार्क करता चल रहा हूं किस से आया ये यह आया है मेरे पास चैप्टर नंबर वन किलियर है मैं चैप्टर इसलिए बताना चाहरा हूं बच्चो लास्ट में एक निसकर्स निकलेगा बताना लास्ट चाहता था अभी बता दे रहा हूं मैं वो निसकर्स यह है एक भी चैप्टर छूटा नहीं है जि से सवाल नहीं है तो चैप्टर तो सारे important हो गया है जो बच्चों के मन में सवाल सा कि सर कौन सा chapter ज्याता important हा जो चैप्टर ज्यादा बड़ा है जैसा हम लोग देखेंगे अभी कि यह chapter number five बहुत बड़ा है तो सभसे ज्श्यादा number का इसी से आया हुए है कोश्चन भी यहीं से बनेगे सबसे चाहए सारा निखान से समझ ले ना स्लेबस सामने रख ले ना मैं चीज़े बता चलूंगा पहला क्या दा हमारे पास की डैफिनेशन हिस्ट्री प्रिजेंट इस्टेटस scope ठीक है ना तो हमारे पास क्या-क्या आ गया definition पहले question में कर लिया गया और scope definition और scope तो तुम्हें हर subject में अगर has levels में तो पढ़के जाना ही जाना है वो बचेगा नहीं बास समझ में आ रही है clear है now second question describe in short the various system of classification of crude drug सीधा 5 नंबर में आ गया अब यहां point नहीं बनते हैं describe in short 5 नंबर का है याने कि अगर हम लोग बात करें classification of crude drug गौर से देखो जारा यहां पर classification of crude drug 1, 2, 3, 4, 5 6 तरीके हैं हमारे पास 6 तरीके हैं तो याने कि हर एक तरीके को क्या माने एक एक नंबर का 6 तरीके हैं अगर एक एक नंबर का है तो basic basic अगर इनकी हम एक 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 तीन तीन चार्चा लाने लिख दें तब भी तो हमारे पास क्या है अगर तुम मान लो 6 तरीके हैं तीन तरीके लिख के आए तो भाया तीन नंबर मिलने मिलने है क्योंकि 6 तरीके हैं तो हर एक एक नमबर का भी नहीं बैठा जाकर के एक नमबर से भी कम हो गया वो यह बास समझ में आ रही है क्योंकि question या अब 6 तरीके हैं तो काईदे में देखा जाए तो हर तरीका 1 प्लास 1 प्लास 1 में तूटता है जाकर के आगे तक एक तरीका लिखो तो एक number clear है दो तरीके लिखो दो number clear है अब यह थोड़ना कि उस एक वाले number अब एक number में न वो उसकी main main तीन-चार point लिखे खास-खास चीज़े अब यह नहीं कि उस एक number वाले के लिए तुम भरे चला गया मतलब क्या क्या तुमने इस एक को तो लिख दिया एक पन निमा अथा तो बहुत अच्छे थे फिर आगे लिखे ही नहीं तो अगे यहाँ पर एक चीज़ प्रूफ होती है कि क्या हमको to the point रहना था और syllabus के साथ चलना था उसके अलाबा हमें कुछ नहीं करना था फिर देखते हैं ठीक है अब आगे देखते हैं नेम था वेरिस में तरहो evolution of crude drugs evolution of crude drug ये part कितना है दो नमबर का है रैट कर लें इसे हाँ ये part कितना नमबर का दो नमबर मैंशन था और पर आता था तुकड़े तुकड़े में वैसे तुकड़े कर दिया दो नमबर में तुम क्या चार पन्ने भरोगे कोशन पांस नमबर का है क्या तुम इसमें चार पन्ने भरोगे evolution methods लिखने है ठीक है अब जो methods है हमारे पास ठीक है evolution of crude drug evolution of crude drug एक तरसा समझ लो कि ये पूरा ही आ गया ठीक है ना तो अब दो नमबर के हिसाब से कोशन evolution of crude drug दो नमबर में है तो दो नमबर में चार पन्ने भरना भेमानी है भी यह में पॉइंट्स जो तुम्हें में थीम याद है उसको लिखना है यहां पर बास समझ मारी है आगे आते हैं फिर organoleptic उसके लिख देने है बगरा बगरा हो सब राइट अब आउट जो को specify कर दिया किसके बारे में देना है distribution और टेस्ट ओन्ली डिस्टिबिशन अट याने की अल्कॉलाइट को साफ साफ कह दिया कितना एक नमबर में distribution कितना दो नमबर का test कितने दो नमबर के दो नंबर में दो टेस्ट मी लिखोगे तो नंबर पूरे मिलेंगे क्या ये 5 नंबर का कोश्चन 5 पन्नों का है खुद से सवाल करो जा रहा टेस्ट, टेस्ट एक एक लाइन में खतम हो जाते हैं डिस्टिबिशन कहां कहां पाये जाते हैं प्लांट के अंदर कि इसमें पन्ने भरोगे नहीं न तो बस बात में वही कहना चाहरा हूँ कि पांच नंबर का सवाल भी जो है वो अब पन्ने भरने लाइक नहीं रहा गिया है तो नेक्ट जो एक्जाम पढ़ोगे बहुत काईदे से सिलेबस की एक-एक पॉइंट को बात को अच्छे से बार किसी करने जाना है क्यों तो बीस नंबर का जो तुमारा अब्जेक्टिव वाला पार्ट है वो बड़े मज़स हो जाएगा ठीक है अब देखो आज़ो इधर पर अब यह देखो वाट आर बायलाजिकल सोर्स केमिकल कॉंस्ट्रेंट एंड थेरबिटिक यूसेज जब मैं फार्मसुटिकल केमिस्टी करा रहा था तो बहुत बच् सब्सक्राइब करा रहे हैं क्यों भाई या बायलाजिकल सोर्स ठीक है हमारी यह रहा है है कहां कहीं रहा है क्या इसके अलावा एक भी चीज एक्स्ट्रा पूछी है नहीं पूछी है तो बायलाजिकल सोर्स वही मैं कहा रहा है दो लाइन लिख दोगे ठीक है एक में फैमिली यह और एक में इस पीसिस का नाम केमिकल कॉंस्ट्रेंट चार पांच में हमेशा करता है चार पांच यात कर लो चार पांच लाइने हो मतलब एक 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 वर्ड लि है खटाक से उड़ाद होई तो कहने का मतलब यह है कि आप पैटन बड़ा अच्छा कर दिया गया यह बहुत इजी पैटन हो गया है अब हमको पूरी राम कहानी लिखनी की जरूरत नहीं है यहां पर जो चीज पूछी है उसका आंसर दो ठीक है ना टीचर उसका नमबर दे होती है लेकिन इन तीन चीजों के बारे में पूछ रहा है मेरा कहने मतलब समझ गए होगे तुम लोग ठीक है ना तो अब यहां पर एक चीज देख लेते हैं अब उसको देख लेंगे अभी कौन सा किस चैप्टर से आया वह भी थोड़ा फटा पर डिसकस कर लेंगे बाद टर्डिगांड मजा घ Bread आगें लाओ उगा पांच म enjoying the तुम्हां कर रख्किंड ये THAT सुछा भुता हुआ था कहां ये fields पोई आ 육ेक कोई बात नहीं लेट स्टा нравится किया दने लोग को बात है अब यह लोग बोला थो आपको ऐसा करा दूंगा मैं हलुआ लाएगा सेकंड यह तो चिंता ना करो फिलाल हम एनलाइस कर लें थोड़ी सी एक्ष्पेंद बेसिक प्रिंस्पल इन्वार्वे दिखलो यहां पर किसकी बात कर रहा है प्रिंस्पल के हैं होमेप्रतिक सिस्टम ऑफ मेडिशिन पांच न प्रिंसपल क्या है तरीका जो होता है उनके करने हमको बास समझ मारी ना क्या कोई चीज स्लेबस से बाहर आई है अगली जैसे अगला पेपर आएगा उसमें क्या है ठीक है इसमें क्या बोल रहा है यूज डैस अच्छा जर्नल बात है इसमें बाते लिखनी पड़ेंगी ठीक आप इसमें जैसे बोल रहा है क्या बालजिकल सोर्स तो जो हैडिंग है केवल और केवल वही याद करके तुम्हें जानी है उसके लावा एक्स्टा कुछ नहीं करना कि लिए बातें आगे आते हैं चलो देखें जा रहा है अब तीन हलुआ कर दिया तीन नमबर वाला पास नमबर वाला तब भी सही था डिसकर प्रजेंट इस्टेटस और फार्मा कोगनोसी तीन नमबर में ना स्टेटस तो यह देखो कहीं ना कहीं जो चैप्टर नमबर वन है स्टेटस इसकोप और डेफिनेशन लगभग सब कुछ आ गया स्टेटस को टूदा पॉइंट लिखने चलो तो दस बारा पॉइंट में खतम हो जाएगा तो वह आपका एक दिल बनने में भरेगा उसका तीन नमबर का है पांच नमबर का नहीं है ठीक है आगया आते हैं चलो देखें क्या बोल रहा है वाट इस अडल्टरेशन अडल्ट अडल्टरेशन देते हुए एक दो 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 नमबर का यह पार्ट कितने का है दो नमबर का है तो पास होना एकदम असान बास समझ में आ रही है के लिए रहे है वाट दू नो अबाउट दा हरबल कॉस्मेटिक ठीक है यह एक जनल कोशन आ गया हमारा हम कह सकते हैं भई क्या है यह हरबल कोस्मेटिक का ठीक है तो यह अ मेर पास हरबल कोर् definition में तो हर वाल कोशन में तुम क्या करोग इसके बारे में बैने जैसे बताया था कोई एक पकड़ लो पकड़ा एक्जामपल के तौर पेस का सोर्स ये ये और ये दे दिया दो तीन चीजे बस काफी है और अगर हरवल कॉस्मेटिक की बारे में ज्यादा नहीं लिख सकते हो तो इसमें कोई दो पकड़ लो बातों में नहीं पढ़ना तू तर पॉइंट रहना आगे आते हैं राट टेस्ट फॉफ एडिटिफिकेशन ऑफ ग्लाइकोसाइड ग्लाइकोसाइड के टेस्ट तो कई सारे कर रखें तीन नमबर के तीन टेस्ट देदो खेल खतम ठीक है ना तीन टेस्ट के लिए बताओ कित टेस्ट के उप्हूप लिए कोई दो पगड़ो तुलसी सब लोग पढ़के गए तुलसी के बारे में ऑपियम कोई नसेडी तो नहीं है ठीक है तो कोई दो और अब कितना पन्ना वरोगे क्या सवाल के लिए रोगे अच्छा जो मैं अपना लाश्ट लेक्चर दिया था इ कुछ नहीं लिख सकते एक्स्ट्रा किलियर है तो यह लेक्चर देखते रहना पूरा अभी आवात्य और इंट्रेस्टिंग आने वाली अगर यहां तक आ गए हो तो ठीके रहो पंदा-बीच मिनट आदे गंटे का हो सकता मुझे भी नहीं पता कोशिश करूंगा जल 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 लग्जेटी पेठीक करने वाले डायुरेटिक पेसाब कराने वाले कितने पेज भरोगे बताओ अच्छा एक नंबर के लिए कितना पेज भरना चाहोगे हाँ बच्चे गर्में सर्व हम तो बहुत बहुत लिख कि आए ध्यान नहीं दी ध्यान दे दो गया कैसे एक्जाम क की रूप में एक लेक्षर मनाया तो उसमें यहीं सारी बाते डिसकस करी थी मैंने और फिर अब सामने दिखा करके डिसकस कर रहा हूं मैं कि देखो यही आया है ठीक है ओके ना राविट्दा बाइलाजिकल सोर्स और केमिकल कॉंस्टेंट ऑफ ऑक्सिटोसिक ड्रग अब द मैं पढ़ा रहा था इतना ज्यादा कोशनी करी ने एक बार को में को डाउट फूल लग रहा था रहा है रहे पता नहीं सब्स्टेशर कराने ऐसो नहीं कम करा रहा हूं सभी मैंने का देखेंगे इसको कुछ होगा तो फिर लेटर लिखेंगे कि जब इतना ही चीज बोली ग कोrang ठीक है राइटिश ओडर आफ अब देखो श्रट नोट बोल दिया अब मैं नहीं पर वृइंगा थैर देडर का है कोई दो तो लिखोगे इसके बारे में शॉर्ट नोट का मदला समझे आ गया ना जो चीज़ हमको पढ़ने हो कहा गया अब यह थो ना फलान डिमका उसके रियक्सन मार दुनियादारी लिखे चले जा रहे हो क्या फाइदा उसका हमारे कोर्स में जो है केवल उतनी चीज लिखेंगे और है भी तो कोशन कितने नंबर का तुम भी कह रहोगे सर आपकी बात तो एक्दम सहीए देड़ नंबर का कोशन है देड़ नंबर में क्या चार पन्ने भर होगे गलत बात ठीक है दा थेरोबेटिक एंड कॉस्मेटिक यूस अगें यूस बोल दिया यह हमारे उसमें भी ह यहां पर और थेरोबेटिक भी है किसके लिए पूच रहे है सेंडल फूटर एलावराज तो बजो कॉस्मेटिक यूस इस में है केवल क्या इसमें पूछा किसीका कॉस्मेटिक यूस नहीं पूछा ना जaking कॉस्मेटिक में इक्वाल होते ही हो कि tubing नहीं पूच liftcej ठीक है तो जो चीज जहां बोली गई है एक्स्प्लेंग देड़ देड़ नंबर का एक्स्प्लेंड करना क्या एक्स्प्लेंड करोगे बताओ तो कोई भी ले लो इसमें बच्चा बड़ा कंफ्यूज है और अग्स्प्लांट का चीज हम लोग खा पी लेते हैं और अनौगाइज जो होता है जो इन डारेक्ट चीज होती जैसे कहीं से कोई रस टपक रहा है पत्ते को निचोड़ करें रस निकाला गया है है ना मतलब इन डारेक्ट डारेक् के पार्ट को खाया था को ज़一定要 कानी घखाने में फॉलेन होल्य खातंत्र में और टेक्निक और प्रोणे ओन सी थे प्लियर नहीं थी तो ऊसके बाद भी एक छूरा स纏वारा कि हम लोगो एक जर्णल नल को ड़िसकस करेंगे लाट चारहई मैं next year अब तो यह हो चुका है एक छोटा सा प्रमटर्ग्राफिक को लेक्श अब डाल के बना के उसमें डाल दूँगा तो फिलाल मैं कहरा हूँ अगर यह नहीं भी आता था तो यह तो खर मैंने पार्ट करा है नहीं तो टैनिन के बारे में लिख सकते थे अपर शिदी से बात यह डिसे बात कर रहुँ कि मैंने भी क्य Пр méthodesh ऑब कर रहा हूं लिए देड़ लिदा वाली बात कि हमें कितना लिखना है स्मये शॉर्ट नोट मेंøreत नमबर के यसाफ से अ 장 node कोई लिखना चाहिए गा गहां चला करएं घाने गाल नंवह लिखेशन पहर्ट लिखना था है तो आफको रहे हो सब्सक्रीत एक को सब्सक्राइब नॉममर में वह सब्सक्राइब निक फटाइब लिक फट्रूट करो गैं बात समय में आ रही है अब और लिखना था क्रमटरफी हो गया नेस्ट आते हैं हम लोग यह हमारे पास क्या है टर्म अच्छा अब देखो मैंने क्या कहा कोई भी चीज भाहर की नहीं है अब फार्मकोगनोसी बात है कॉइंड बाई फार्मकोगनोसी टर्म है उसके हिस्ट्री बख्या पड़े होंगे अब यह अन और्गनाइश की बात कर रहा है तो अर्जुना है उसके उच्छार बगएर रहती है उसको हम लोग निचोड करके उसका अंदर का अर्ग निकाल के पीते हैं ठीक है ना फॉलेंग क्रूड रग कंटेन अल्कॉलाइट किसके अंदर है क् फै Bettis अल्कॉलाइट फूचय है उसके एक्जा बेलाडोरणा ठीक ना तो ये चीजंश भी नहीं कह सकतेश्चुे बहार खायख क्यूंकी बेलाडोरणा हुआरे कोर्स में भी है एक मारे कोर्स में भी है कि यहां पैलाडोरणा मिलेगा ठीक है ढोनना यहां की पेला ढोना होगा ओके बाद देखते हैं विसे तो सिंपल सा कोशन था वो उसके बाद वीच्छाथ फॉल लो यह तो सिधा सिदा कोशन है डायूरेटिक की बात करूँ मैं अरे यह जबो डायूरेटिक कौन है पुनरवा क्या बाहर से आया यह सवाल न कौन है इसका इस्टिफिन डी फैलिस ठीक है देन उसके बाद हमारे पास आता है तब मेन केमिकल कंस्टेंट और गार्लिक एलिसीन यार लेसन सब खाते हैं सबको पता है क्या होता है इसके अंदर उसके बाद क्या हमारे पास ठीक है विच वट फॉल लूइंग इस नॉट आयरुवेधिक फॉर्मलेशन भी रिया क्रीम असावा बनता है भसमा भी बनती है और वोटिका भी बनती है ठीक है उसके बाद आगे आते हम लोग विच्वा फॉलाइज ड्रग और नाइस मतलब जो चीज़ हम डायक इस्तमाल करते हैं तो जिंजर का क्या होता है जिंजर क गांट डारेक्ट खालेते हम लोग खाते नहीं खाते हैं अधर की गांट डारेक्ट खालेंगे वह और नाइस क्याल आएगी यही तो बता रहा था मैं अभी आगे आते हैं इस फादर आफ होमेपेथी ठीक है तो यह तो बाई के लिए रहा है सौंबियोल हमने मैंने होमेपेथी पढ़ रहे हैं तो फादर वगएरा नाम किसने दें जनरल बातें पढ़ने पढ़ने पढ़ती है इस्टेराइल थर्ड यूज्ट टू टाइप प्लड वैसल्स ओके यहां पर थोड़ी से कन्फीजन हो सकती है एक बार इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं लाइगेचर क्या बोलते हैं इनको लाइगेचर चीक है ना उसके बार आते हैं अदको यहां तक तो चीज़ें असान है अब यह तुम्हारा यह वाला पार्ट है ना अबजेक्टिव और फ पूछे गए हैं जैसे लेकिन यह डारेक्ट है ब्लड वेसलों टायप करें सुछ जब पढ़ते हैं लाइगेचर लाइचर में सीज़ा सीज़ा डैफिनिस नहीं आती है जिनको हम लोग ब्लड वेसल में बांदने के लिए इसमाल करते हैं फिलिंदा ब्लैंस कहते हैं सब्स सब्सक्राइब करने के लिए आता है इसका नाम है इसके तीन वैसे हैं सबसे जो कॉमन नाम है वो गॉसिपियम अचिदी के नाम है गॉसिपियम के अधाथ हर बेसियम हर बेसियम और दूसरा क्या है गॉसिपियम बर्बा रहना बरबा यह यह चेक भी हो जाएंगे और यह क्या घॉसेप यह अ हरिस्यूट्यम करके नाम उसका ठीक है तो तीन निससा कोई भी एक नाम देदेकर चल जाएगा ठीक है यह भी इसको फिर निकालते तो यह क्या हो जाएगा अन और गनाइजड हो जाएगा ठीक है ना, गोल्ड बीटर इसकिन टेस्ट कितना किया, कितना किया यह तो ऐसी याद होगा, गोल्ड बीटर में खालाल के वाले हम बात करता था, किसके लोगता था यह, टैनिंस के लिए, डारेक्ट कोश्चन है यह, ठीक है ना, तर टी लीफ्स, अप्टेंड फॉम्द प्ल से नामें, इसका कौन बताएगा, ठीक है, कहां गया, कहां गया, यह रां, टी लीफ्स के लिए हमारे पाद जो प्लान्ट हुए, कमेलिया सैनेंसिस, क्या नाम है, कमेलिया सैनेंसिस, क्लियर है, ठीक है, जन आगे आते हैं, हम लोग विद्रयानिया सावनी फिरम नेसी ठीक है सिन्ना मोन को हिंदी में कहते हैं दालचीनी क्या कहते हैं दालचीनी शार्क लिवर ओल विटामिन कौन सा होता है विटामिन ए ठीक है ना तो यह 20 कोशन तो यह कोशन ऐसे थे जो पता होंगे तो आते हैं और यह डारेक्ट कोशन है शार्क लिवर ओल वाला है ना अब देखो यहां फटाफट में तुम लोगा जाए टाइम लेता हूं और कुछ चीन डिसकस करके इसको निचोड इसका में देता हूं लेक्ट थोगा सा लंबा हो गया है देखना जरूर बच्चो पूरा इसको ठीक है ना मैं फिर कह रहा हूं फटाफट इसको में एक निचो करना था ओके तो यह देखना यहां पर यह किस्या आया इस फंट चैप्टर 1 डिसका अशार क्लासिट्स इ किटाफ्ट प्रू对र क्लासिएश साहल क्रूठ थरू शूदुट गा यह रहा चाप्टर नूंबर टु है यह चैप्टर नूंबर टू है चैप्टर नेंगे this is the 4 ठीक है this is chapter number 4 biological source chapter number 5 then आगे आते हैं हम लोग sandalwood aloe vera gel और olive oil यह है हमारे पास olive oil okay sandalwood यह आगे chapter number 11 अच्छा है कुछ रूपर छूट गए है कुछ okay आगे आते हैं अगें chapter number यह रहा फाइव ठीक है अगें अरे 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 अहां यहां पर आगे प्रिजिए chapter number 1 adulteration I think chapter number 2 है यह do you know about herbal cosmetic herbal cosmetic herbal cosmetic herbal cosmetic chapter number 11 ठीक है राइड टेस्ट आप एडिवेट ग्लाइकोसाइड chapter number 4 बालेगार सोर्स थेपोटिक ऑफ एडिटू गोकुरू तुलसी ओपियम चैप्टर नंबर फाइव चैप्टर नंबर फाइव से काफी आयो है कोश्चन कार्ड लग जाते होगें यह सोचों कि यह चैप्टर से ज्यादा पढ़ लें हाँ एक चैप्टर से ज्यादा आया है कोई बहुत बढ़ा था वो ठीक है ना कहां चला गए नुटर सुटिकल अर्बल एट रोल आप अच्छा यह है तो नाइंथ दिमाग काम ने कर रहा नुटर सुटिकल नाइंथ और अन और यह तीसरे से आया है यह फाइटर कमेंश्ट्री वाला है जो ट्वल वाला पार्ट आइधिंग और फोर्थ वाला यह कंबाइंड कोशन है कुछ ठीक है अब फटा-फट यहाँ द चैटर नंबर बन से आया है ठीक है अब फट्र नंबर टू से है तो मेरे चैने को तलब यह है अब इसको यह जो टॅल नबर नाइन आ गया ठीक है तो गार्ली के फट्ट在 फ्टॉड़ा सा कंटेंट ज्यादा आया यह तो पूरा यह हमने डिसकस कर लिया यहाँ पर तो बहुत जादा आज जो आगे डीफर्म करना चाहते हैं दिटेल में कोई दिक्कत निया दरोई बहुत जादा दीप में डीटेल में पढ़ने की हमें जरूरत नहीं है इस इस पर खासतों है चपकना है इस जह और जो हैसे हैं उसके अलावा एक चीज़ फाल तू नहीं पढ़ोगे, अगर एक्जाम में अच्छे नमबर चीए तो, नॉलिज के लिए पढ़ सकते हो, एक्जाम के लिए नहीं पढ़ोगे, किलियर है, तो दो-तिन बाते जो मैं ने डिसकर्स करी, यानि कि अब अगर इसके हिसाब से भी त वहांस बहुत, अराम से हो जाओगे. तो पता है ना क्या करना है, तो पहले चीज सिलेबैस को सामणी की लिए नॉलिज के लिए पढ़ सकते हो, नॉलिज लिए जितना डीप चले जा उतना कम है ठीक है और एक एक नंबर के पॉश्चिन देड़ देड़ नंबर के पॉश्चिन आप आइडिया लग जया होगा ला किसमें कितना पन्ना भरना है ठीक है तो बच्चों इसी लिए मैंने कहा था जो सुरुवाथ में वापस लेके आता ह हो मैं इसको तो क्या लगता है कम पढ़के नंबर आएंगे ज्यादा हाँ अब आजाई कुछ लोगों के अब कम पढ़ना पड़ेगा अरे मत पढ़ो एक्स्ट्रा अगर कोई टीचर कहता है तो ठीक है टीचर कहता हो अपने लिए आपकी भाई के लिए कहता है बात लेकिन अग्जाम के लिए मत पढ़ो हमने सामने देख लिया ना अग्जाम कैसा आया है इसको समझ लिया तो किसी अग्जाम फेल नहीं होगे अब होगे फेल नहीं होगे अगर पैटर्न को समझते वे पढ़ोगे ठीक है ना यह दो दवाईया है बनाओ के आएंगे तो बात के लि ठीक है ना कि क्या लिखना है कितना लिखना और कितने पढ़ने लिखना है यह सब पात्याब यहाँ पे close होती है देप पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है यह बात भी यहाँ close होती है तो आप लोगों करना क्या है फिलाल सिलेबस से चिपकना है श्लेवत की बाते को ही पढ़ना है उससे ज़्यादा बहार हमें नहीं जाना है किलियर है? All the best